तो चलिए आज बात करते हैं gravitational potential energy के बारे में। अब ये है क्या चीज़, इसको समझने के लिए हम इस डायग्राम को थोड़ा सा ध्यान से समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, मान लीजिए ये है अर्थ और इस अर्थ का ये सेंटर है और जो अर्थ का सारे का सारा मास है वो इसके सेंटर पर रखा हुआ हम मान सकते हैं। अर्थ के सेंटर से इनफाइनाइट डिस्टेंस की दूरी पर सपोज कीजिए एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है जिसका मास है स्मॉल एम, और इनफाइनाइट डिस्टेंस का मतलब ये है कि ये ऑब्जेक्ट अर्थ से बहुत दूरी पर है और आप ये मान के चल लीजिए कि वो दूरी इतनी है कि ये मास शुरू में अर्थ की वजह से कोई भी ग्रेविटेशनल फोर्स एक्सपीरियंस नहीं करेगा। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि ये ऑब्जेक्ट अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड से बेसिकली बाहर है, बहुत दूर है, आप ऐसा मान सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इन्फिनिटी पर सिचुएटेड इस ऑब्जेक्ट को धीरे धीरे करके सपोज कीजिए मैं पॉइंट ए तक ले आता हूं और ये पॉइंट ए जो है ये अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड के अंदर का एक पॉइंट है। तो ऐसा करने के लिए इन्फिनिटी से लेकर के पॉइंट ए तक आपको जो भी टोटल वर्क करना पड़ेगा उस टोटल वर्क डन को ही हम बोलेंगे gravitational potential energy. यानी कि एक बार आप अगर फिर से थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करें तो बात यह है कि शुरू में एक ऑब्जेक्ट है जो अर्थ से इनफाइनाइट डिस्टेंस की दूरी पर सिचुएटेड है। उस ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी से उठा करके अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड के अंदर सिचुएटेड एक पॉइंट तक लेकर आने में आपको जो टोटल वर्क करना पड़ता है वही वर्क हम बोलते हैं कि किसके बराबर होता है, gravitational potential energy of that object at that point. अब सबसे पहले हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि क्या सच में हमें वर्क करना पड़ेगा। देखिए, जब भी कोई मास अर्थ की तरफ आता है तो हमें देखा जाए तो उस पर वर्क करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपका जो ये ऑब्जेक्ट है ये जैसे ही अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड के अंदर आ जाएगा तो ये अर्थ ग्रेविटेशनल फोर्स लगा करके इसको अपने आप अपनी तरफ खींच लेगी, हमें मशक्कत करने की जरूरत नहीं है। लेकिन हम यहाँ क्यों बोल रहे हैं कि वर्क हमें करना पड़ेगा, उसको आप थोड़ा सा इस तरीके से सोच सकते हैं कि देखिए, जैसे ही ये मास अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड के अंदर आ जाएगा तो अर्थ इस पे अपने सेंटर की तरफ लगाएगी फोर्स ऑफ ग्रेविटी। ये बात आपको समझ में आ रही है। तो जितना अर्थ इस ऑब्जेक्ट पर अपने सेंटर की तरफ ग्रेविटी फोर्स लगाएगी, मान लीजिए ये वो ऑब्जेक्ट है, तो आप सपोज कीजिए इस ग्रेविटी फोर्स के अगेंस्ट एक फोर्स लगा रहे हैं, ये है आपका एफ अप्लाइड। एफ अप्लाइड का मतलब है ये आपने अप्लाई किया है। अब देखो, जितना ग्रेविटी फोर्स अर्थ लगा रही है, मान लीजिए उतना ही फोर्स आपने भी पीछे की डायरेक्शन में लगा दिया, तो इस ऑब्जेक्ट पर जो नेट फोर्स काम करेगा आप जानते हैं वो कितना हो जाएगा, जीरो। और हम ये भी जानते हैं न्यूटन के सेकंड लॉ के अकॉर्डिंग कि एफ नेट होता है मास इनटू एक्सेलरेशन। तो क्योंकि आपका एफ नेट जीरो है, इसका मतलब ये है कि एक्सेलरेशन भी कितनी हो जाएगी ऑब्जेक्ट की, जीरो हो जाएगी, क्योंकि मास तो ऑब्जेक्ट का जीरो है नहीं। तो एक्सेलरेशन जब इस ऑब्जेक्ट की जीरो हो जाएगी, इसका मतलब ये है कि ये ऑब्जेक्ट बेसिकली कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ अर्थ की तरफ क्या करेगा, ट्रेवल करेगा। तो आप ऐसा सोच सकते हैं कि अगर आप पीछे की तरफ फोर्स नहीं लगाएँगे तो इस ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं रहेगी, और अगर हम ये चाहते हैं कि ये ऑब्जेक्ट कांस्टेंट वेलोसिटी यानी कि जीरो एक्सेलरेशन के साथ मूव करे, तो नेचुरली ग्रेविटी के फोर्स के अगेंस्ट आपको क्या करना पड़ेगा, एक फोर्स लगाना पड़ेगा। और इसीलिए मैं ये कह रहा हूँ कि आपको उतना ही फोर्स लगाना पड़ेगा जितना कि ग्रेविटी फोर्स लगा रही है, क्योंकि देखो जब ऑब्जेक्ट दूर है और जैसे ही वो अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड के अंदर एंट्री लेता है तो शुरू शुरू में उस पर फोर्स लगेगा कम। क्यों लगेगा कम? क्योंकि उस ऑब्जेक्ट और अर्थ के बीच में डिस्टेंस बहुत ज्यादा होगा, इसीलिए उस पर फोर्स कम लगेगा। तो अगर उस पर ग्रेविटी फोर्स कम लगाएगी तो आपको भी फोर्स कैसा लगाना पड़ेगा, कम लगाना पड़ेगा। लेकिन जैसे जैसे वो ऑब्जेक्ट नीचे आएगा तो उस पर लगने वाला ग्रेविटेशनल फोर्स बढ़ जाएगा, क्योंकि उस ऑब्जेक्ट और अर्थ के बीच का डिस्टेंस अब कम हो रहा है। तो अगर ग्रेविटेशनल फोर्स बढ़ेगा तो आपको भी क्या करना पड़ेगा, अप्लाइड फोर्स को बढ़ाना पड़ेगा, यानी कि मशक्कत तो आपको भी करनी पड़ेगी। तो कुल मिलाकर के अब ऐसा है कि काम तो हम देखेंगे कि ग्रेविटेशनल फोर्स कितना कर रहा है और सोचेंगे आप कुछ इस तरीके से कि आपको भी बराबर का काम करना पड़ेगा। यानी कुल मिलाकर के बात यह है कि इन्फिनिटी से हम ऑब्जेक्ट को उठाना चाहते हैं और इन्फिनिटी से उठा करके किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे उस ऑब्जेक्ट को हम रखना चाहते हैं और वो पर्टिकुलर पॉइंट कहाँ लाई करता है? अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड के अंदर लाई करता है। तो इन्फिनिटी से लेकर के उस पॉइंट तक उस ऑब्जेक्ट को लेकर आने में जो भी टोटल वर्क किया जाएगा, that total work will be converted into the gravitational potential energy of that object. तो यहाँ आप देख सकते हैं gravitational potential energy की जो डेफिनेशन है वो यहाँ लिखी गई है कि gravitational potential energy of a body at a point, at a point का मतलब जिस पॉइंट पर आप उसको ला रहे हैं, ये पोटेंशियल एनर्जी उस पॉइंट के लिए डिफाइंड है, is defined as the total work done in displacing that body from infinity to that point in the gravitational field. और अब इस डेफिनेशन के बेस पर हम gravitational potential energy का एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन जो है वो डिराइव करेंगे और उस एक्सप्रेशन पर चलने से पहले आप इस डायग्राम को थोड़ा सा ध्यान से देख लें और इस डायग्राम के अंदर जो टर्म्स यूज हुई हैं उनको आप एक बार अच्छे से समझ लें। तो देखिए यहाँ पर आपको ये दिखाई दे रही है अर्थ, ओ उसका सेंटर है जहाँ पर उसका मास कैपिटल एम हम रखा हुआ मान सकते हैं। और शुरू में देखिए एम मास का ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट डिस्टेंस पर अर्थ से लाई करता है और हम इस एम मास के ऑब्जेक्ट को धीरे-धीरे करके अर्थ की तरफ लेकर के आएँगे और मान लीजिए हम चाहते हैं कि इस मास को इन्फिनिटी से उठा करके पॉइंट ए तक हम ले आएँ, यानी कि फाइनली इस ऑब्जेक्ट को हम पॉइंट ए के ऊपर रखना चाहते हैं। तो आप ये देखिए जो अर्थ की रेडियस है वो तो हम शुरू से ही कैपिटल आर मानते आए हैं और उस पॉइंट का डिस्टेंस जहाँ पर हम हमारे एम मास को फाइनली ला करके रखना चाहते हैं तो उस पॉइंट का डिस्टेंस अर्थ के सेंटर से मैंने मान लिया है कितना, स्मॉल are. यानी कि आप ये भी कह सकते हैं कि शुरू में तो मेरा एम मास जो है वो अर्थ के सेंटर से इनफाइनाइट डिस्टेंस पर है, लेकिन बाद में जब मैं उसको पॉइंट ए पर रख दूँगा तो वो एम मास का ऑब्जेक्ट अर्थ के सेंटर से बेसिकली स्मॉल आर डिस्टेंस पर होगा। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब देखिए हमने क्या किया, इस एम मास के ऑब्जेक्ट को जब हम अर्थ की तरफ ला रहे हैं तो अर्थ की तरफ लाते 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 मान लीजिए पॉइंट सी की मैं बात करता हूं, यानी कि अब ये एम मास कहां रखा हुआ है, सी पर आ गया है। तो जब ये एम मास पॉइंट सी पर आ गया है तो अब हम ये देखते हैं कि इस मास और अर्थ के बीच में कितना ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा होगा। यानी कि अब आप ये मान के चलिए कि आपका एम मास अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड के अंदर एंट्री ले चुका है। तो हमने मान लिया कि पॉइंट सी जहां पर आपका एम मास रखा हुआ है और पॉइंट ओ जहां पर अर्थ का सारे का सारा मास रखा हुआ है, उन दोनों के बीच में ये एक्स डिस्टेंस है, यानी कि सी से लेकर के ओ के बीच में कितना डिस्टेंस है हम मान लेते हैं एक्स। तो आप एक चीज देखिए, अर्थ का मास कैपिटल एम, उस ऑब्जेक्ट का मास जो कि सी पर रखा हुआ है स्मॉल एम, दोनों के बीच में डिस्टेंस हमने मान लिया एक्स। तो न्यूटन्स लॉ लगा करके, न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन लगा करके हम दोनों के बीच में कितना ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट कर रहा है जब ऑब्जेक्ट सी पर रखा हुआ है तो वो निकाल सकते हैं। तो ये आपका फॉर्मूला हमने डायरेक्ट अप्लाई कर दिया। This capital G as you all know is the universal gravitational constant. Capital M हमारा पहला मास है, स्मॉल एम हमारा दूसरा मास है और ये है दोनों के बीच के डिस्टेंस का स्क्वायर। यहां तक आपको बात समझ में आ गई होगी। तो अब हम क्या करते हैं, लेकर के तो इस मास को हमने पॉइंट ए तक ही आना है ना, तो हमने मान लिया कि पॉइंट सी से जस्ट थोड़ा सा आगे डी एक्स डिस्प्लेसमेंट पर पॉइंट बी आ गया है। तो अब हम ये देखना चाहते हैं कि इस बहुत ही स्मॉल डिस्प्लेसमेंट में कितना वर्क किया गया है। और आप जानते हैं जो सी से लेकर के बी तक की स्मॉल डिस्प्लेसमेंट है उसमें वर्क भी हमें कैसा करना पड़ेगा, स्मॉल ही करना पड़ेगा। इसीलिए यहां पर मैंने लिखा है डी डब्ल्यू। तो जैसे कि वर्क का फॉर्मूला होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, तो आप ये देखिएगा फोर्स की वैल्यू मैं ऊपर से ये पुट कर रहा हूं और डिस्प्लेसमेंट मैंने क्योंकि सी से बी डी एक्स मानी है तो वो डी एक्स मैंने यहां पुट कर दिया। ठीक है, अब कई बच्चे यहां पर सोचेंगे कि जी डॉट प्रोडक्ट का यूज क्यों नहीं किया, आप वो कर सकते हैं। आप ये देख सकते हैं कि ग्रेविटी का फोर्स भी नीचे लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट भी नीचे की तरफ है, तो कोस जो थीटा है वो आपका वन हो जाएगा, क्योंकि जिस तरफ फोर्स है उसी तरफ डिस्प्लेसमेंट है तो एंगल जीरो होगा और कोस जीरो जो है वो वन होता है, इसीलिए मैंने यहां पर उसको ज्यादा लिखा नहीं है। तो कुल मिलाकर के जब आप ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी से ए लेकर के जा रहे हैं तो आप ये मान लीजिए कि स्मॉल स्मॉल डिस्प्लेसमेंट्स में आप लेकर के जा रहे हैं और सी से लेकर के बी तक की ये जो डी एक्स स्मॉल डिस्प्लेसमेंट है, ये बीच की ही कहीं डिस्प्लेसमेंट है। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। तो ये जो सी से बी स्मॉल डिस्प्लेसमेंट में आपको वर्क करना पड़ा डी डब्ल्यू स्मॉल वर्क, वो आपका इस फॉर्मूले से निकल जाएगा। लेकिन अब एक चीज आप देखिएगा, जब आप इन्फिनिटी से चलते हैं और ए पर आपको रुकना है तो इस तरह की बहुत सारी स्मॉल डिस्प्लेसमेंट आपको करनी पड़ेंगी। जैसे कि एक स्मॉल डिस्प्लेसमेंट यहाँ, उसमें आपको स्मॉल वर्क करना पड़ेगा, अगली स्मॉल डिस्प्लेसमेंट आगे, उसमें भी स्मॉल वर्क करना पड़ेगा, फिर स्मॉल डिस्प्लेसमेंट में स्मॉल वर्क, फिर स्मॉल डिस्प्लेसमेंट में स्मॉल वर्क। तो कुल मिलाकर के आप ये देखिएगा, इन स्मॉल स्मॉल डिस्प्लेसमेंट्स से ट्रेवल करते करते आप फाइनली कहाँ पहुँच जाएँगे, ए तक। और अगर आपसे अब कोई पूछे कि इन्फिनिटी से आप चले थे, ए तक आप पहुँच गए, तो इन सभी स्मॉल स्मॉल डिस्प्लेसमेंट्स में जो आपने हर बार D W D W D W work किया, तो टोटल वर्क आपने इन्फिनिटी से ए तक कितना किया। तो नेचुरली आप उन सभी D W D W D W D W D W को जोड़ देंगे, और जोड़ने का मतलब है कि सिंपली आप यहीं इस डी डब्ल्यू का क्या कर दें, इंटीग्रेशन कर दें। और इंटीग्रेशन की लिमिट आप ये देखिए कहां से कहां आएगी। देखिए जब आप यहां से चले हैं तो वो पॉइंट आपका अर्थ के सेंटर से कितने डिस्टेंस पर है, इन्फिनिटी डिस्टेंस पर, यानी कि शुरू में आप इनफाइनाइट डिस्टेंस पे थे, लेकिन जब आप चलते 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 ए पर आ गए तो ए पॉइंट आपके अर्थ के सेंटर से देखिए इनफाइनाइट डिस्टेंस पर नहीं है बल्कि स्मॉल आर डिस्टेंस पर है। इसीलिए मैंने यहां लिख दिया स्मॉल are, क्योंकि फाइनली आप पॉइंट ए पर आ रहे हैं। तो जहां से आप इनिशियली चले थे वहां का डिस्टेंस अर्थ के सेंटर से कितना था वो मैंने लोअर लिमिट के तौर पे लिख दिया, और जहां आप चल के चल के फाइनली पहुंचेंगे उस फाइनल पॉइंट का अर्थ के सेंटर से कितना डिस्टेंस होगा वो मैंने फाइनल लिमिट के तौर पर लिख दिया। तो इसी डी डब्ल्यू का जब आप इंटीग्रेशन करेंगे तो आपको टोटल वर्क मिल जाएगा, और उसी टोटल वर्क में हम इंटरेस्टेड थे कि टोटल वर्क इन्फिनिटी से इस पॉइंट तक कितना किया जाएगा। अब आगे का काम देखा जाए तो मैथमेटिक्स है। तो देखिए जब आप इस डी डब्ल्यू के अंदर ये वाली वैल्यू पुट करेंगे, इन्फिनिटी से आर तक इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो वो बड़ा आसान है। ये तीनों चीजें ऊपर वाली कांस्टेंट है, आप इनको बाहर ले लीजिए। एक्स की पावर टू ऊपर जाकर के एक्स की पावर माइनस टू बन जाएगा, ये डी एक्स है। तो ये फॉर्मूला मैंने आपको कई बार बताया है, एक्स की पावर एन डी एक्स का जो इंटीग्रेशन होता है वो फॉर्मूला लगा करके आप इस रिजल्ट पर आ सकते हैं। और इस माइनस वन को आप बाहर निकाल लीजिए तो इसके साथ आपका माइनस आ जाएगा। तो ये जो x की पावर माइनस वन है ये बेसिकली वन बाय एक्स होगी, और आप जानते हैं X की जगह पहले आपको अपर लिमिट पुट करनी पड़ेगी और बाद में आपको लोअर लिमिट पुट करनी पड़ेगी। तो इसीलिए पहले तो आ जाएगा वन बाय are और फिर माइनस का निशान लग गया लग गया और उसके बाद आ जाएगा वन बाय इन्फिनिटी, और वन बाय इन्फिनिटी आप जानते हैं जीरो होता है। तो कुल मिलाकर के ये हमारे पास रिजल्ट आ गया कि आपको इतना वर्क करना पड़ेगा। और वही हमने डेफिनेशन में भी बोला था कि इन्फिनिटी से लेकर के और इस पर्टिकुलर पॉइंट तक आने के लिए आपको जो टोटल वर्क करना पड़ता है वही टोटल वर्क क्या कहलाता है, उस पॉइंट पर उस मास की gravitational potential energy. और इसीलिए हमने W को U से रिप्लेस कर दिया क्योंकि U से हम डिनोट करेंगे gravitational potential energy को। तो कुल मिलाकर के gravitational potential energy का ये हमारे पास क्या आ गया, एक्सप्रेशन आ गया। अब यहां पर आप देखिएगा मैंने लिखा है कि ये gravitational potential energy increase करेगी विद इंक्रीज इन डिस्टेंस, यानी कि जैसे जैसे आप अर्थ से दूर जाएंगे ऊपर की तरफ आपका आर बढ़ेगा, और अगर आर बढ़ेगा तो डिनोमिनेटर के बढ़ने की वजह से ये वाला ओवरऑल फैक्टर कम हो जाएगा। लेकिन क्योंकि ये फैक्टर नेगेटिव है तो नेगेटिविटी कम होने का मतलब होता है चीज का इंक्रीज होना। इसीलिए मैंने लिखा है कि आपके ऑब्जेक्ट की gravitational potential energy उतनी ही बढ़ेगी जितना वो अर्थ से दूर जाएगा, और जितना वो अर्थ के पास होगा उसकी gravitational potential energy उतनी ही कम होगी, और जब तक वो अर्थ के साथ बाउंड रहेगा उसकी gravitational potential energy नेगेटिव होगी। और अगर आप यहां आर को इन्फिनिटी पुट कर दें तो वन बाय इन्फिनिटी जैसा कि आप जानते हैं जीरो होता है, और जीरो कम से कम नेगेटिव से तो बड़ी होती है, इसीलिए हम कहेंगे कि at r is equal to infinity, यानी कि जब आपका ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट डिस्टेंस पर चला जाएगा उस वक्त उस ऑब्जेक्ट की gravitational potential energy कैसी होगी, मैक्सिमम होगी। हालांकि उसकी वैल्यू कितनी होगी, जीरो। लेकिन हम मैक्सिमम क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि जीरो नेगेटिव के मुकाबले तो क्या होती है, बड़ी होती है। तो ये हमने देखा एक्सप्रेशन gravitational potential energy का, और ये उसका क्या आ गया, फॉर्मूला। अब अगली जो डेफिनेशन है वो बहुत ही आसान है। अगर आपसे ये कोई पूछे कि आपने टोटल वर्क इस पॉइंट से इस पॉइंट तक कितना किया है, तो वो वर्क तो कहलाता है gravitational potential energy. लेकिन अगर आप work done per unit mass निकाल लें, यानी कि कितना वर्क आपको यूनिट मास के लिए करना पड़ेगा, तो वो चीज बन जाती है gravitational potential, जिसको हम वी से डिनोट करते हैं। तो आप ये चीज देखिएगा कि इस एम मास के लिए हमें टोटल इतना वर्क करना पड़ा, तो यूनिट मास के लिए कितना करना पड़ेगा? तो आप इस m को W के नीचे ले आए, तो जब आप W के नीचे m को ले आएँगे तो हमारे पास यहाँ से सिर्फ एक्सप्रेशन क्या बच जाएगा, माइनस के capital G into capital M divide by R. तो ये जो बेसिकली आपका एक्सप्रेशन है ये है gravitational potential का, जिसको हम V से डिनोट करते हैं। और वर्क आप देखिए जूल में होगा, मास आप देखिए किलोग्राम में होगा, तो जूल पर किलोग्राम एसआई यूनिट होगी gravitational potential की। अब क्योंकि gravitational potential energy तो सिंपली एक वर्क डन है, तो इसकी तो यूनिट जूल होगी, लेकिन इसकी यूनिट क्या होगी, जूल पर किलोग्राम। तो आप लास्ट में ऐसा बोल सकते हैं कि gravitational potential का मतलब है यूनिट मास के लिए आपको कितना वर्क करना पड़ेगा उस यूनिट मास को इन्फिनिटी से लेकर के एक पर्टिकुलर पॉइंट तक लाने के लिए। और वो पर्टिकुलर पॉइंट कहाँ होगा, inside the gravitational field of the earth. ठीक है, तो आप ये चीज देखिएगा कि टोटल वर्क आपने कितना किया वो है gravitational potential energy, और वो total work per unit mass आपने कितना किया, ठीक है, वो कहलाता है gravitational potential.